एक स्टूडेंट ने coriolis Force का जस्ट कंसेप्ट पूछा है। डिटेल डेरिवेशन मेरे आपको चैनल पे मिल जाएगी। मैंने बहुत अच्छा, अच्छी बुक से जैसे समझाया हुआ है, coriolis Force का डिटेल्ड डेरिवेशन है। मैं एक छोटा ब्रीफ में समझाना चाहता हूँ कि आप उसे coriolis Force को डिटेल डेफिनेशन, डिटेल डेरिवेशन में ना जाके उसको इंट्यूटिवली कैसे समझें और उसको आप डिराइव कैसे करें बिना उस डिटेल डेरिवेशन में गए। अब coriolis Force का ये फॉर्मूला है, आपको सब जगह मिलेगा, minus twice M omega cross V, और let me write as twice M V cross omega. अब इंट्यूटिवली आप पहले समझ लीजिए, फिर मैं एक बहुत ही छोटा सा स्मार्ट डेरिवेशन दिखा देता हूँ। प्रॉपर डेरिवेशन मैं फिर बोल रहा हूँ, मेरे अलग, मेरे चैनल पे ही डिटेल्ड एक वीडियो है, शायद मैंने चार पाँच साल पहले डाला होगा वो। ये अगर हम एक रॉड लें और उस रॉड को किसी ओमेगा से रोटेट कर रहे हैं और कोई ऑब्जेक्ट जिसका मास से एम है वो उस रॉड पे किसी वेलोसिटी, कांस्टेंट वेलोसिटी we से चल रहा है, ऊपर भी चल सकता है, अंदर की तरफ भी आ सकता है। So let us take a case where it travels in positive r direction, where r is the vector from the rotation axis to the जो ऑब्जेक्ट हमारा है जिस पे हमें फोर्स निकालना है, coriolis Force. अब आप इंट्यूटिवली देखिए, पहले आप सेंट्रीफ्यूगल फोर्स को एक बार समझ लीजिए। सेंट्रीफ्यूगल फोर्स में क्या हो रहा है, उसमें ऑब्जेक्ट जो है ऐसे रोटेट कर रहा है। सपोज एक छोटा सा मैंने सेगमेंट लिया, यहाँ से वो यहाँ गया, थोड़े टाइम डी डी टी में जो डी थीटा उसने किया, तो उसका पाथ हमने क्या किया, ये पाथ हमने उसको चेंज करके ये फोर्स जो है उसको, उसका जो वेलोसिटी वेक्टर है उसको चेंज करके ऐसे ले आया, तो उसको इस तरफ उसने खींच रहा है, एक फोर्स जो है उसको खींच रहा है, तो जो खींच रहा है इस फोर्स को, तो नेचुरली इसका जो रिएक्शन होगा सेंट्रीफ्यूगल फोर्स, इसलिए हम बाहर को लेते हैं। हम किसी ऑब्जेक्ट को ऐसे किसी फोर्स से पुश करेंगे, या से फोर्स से नहीं, किसी एक्सेलरेशन से हम पुश कर रहे हैं, किसी सपोज सपोर्ट से ऐसे पुश कर रहे हैं। ये ऑब्जेक्ट इस एक्सेलरेशन ए से चल रहा है, यहाँ पे भी एक एक्सेलरेशन था ना, वी स्क्वायर अपॉन are था। सो एक्सेलरेशन ए से चल रहा है, तो ये बॉडी जो है जो फोर्स लगाएगी वो एम ए होगा ना, स्यूडो फोर्स उल्टा लगाएगी। तो जैसे सेंट्रीफ्यूगल में उसको अंदर हम एक्सेलरेट करते हैं, उस फोर्स को बैलेंस करने के लिए हमें अंदर से स्ट्रिंग जो है फोर्स दे रहा होता है। अब आते हैं वापस coriolis Force के कंसेप्ट पे, उसका डायरेक्शन निकालना ज़रूरी है। अब इंट्यूटिवली देखिए यही चीज़, अब मैं इसको थोड़ा और सिंपल डायग्राम बनाता हूँ। सपोज़ ऑब्जेक्ट यहाँ था, At t is equal to zero ये एक्स पे था और ये डी थीटा रोटेट हो गया और टाइम डी टी में हुआ, so omega is d theta upon d t where omega is constant. अगर ये ट्रैवल नहीं कर रहा होता तो ये यहीं आता। अगर ये किसी वेलोसिटी से मूव नहीं कर रहा है फ्रॉम the origin, किसी इस रॉड पे ये एक जगह ही रुका हुआ था, फिक्स था, तो ये हो गया हमारा, ये आर्क हो गया, d theta is arc upon radius which is x. So arc का हमारा वैल्यू ये आता, ये हमारा वेलोसिटी यहाँ पे आता v is x omega where velocity speed is constant in this path. लेकिन जो है velocity is not constant, speed is constant. अब जो है दूसरा सिचुएशन लेते हैं जिसमें ये ऑब्जेक्ट ऐसे ही ना रह के ये सपोज ट्रेवल कर रहा था, तो अब ये जो ट्रेवल करके यहाँ आ गया और इस टाइम में सपोज ये डी एक्स चल गया। अब आप देखिए ये जो आर्क है और ये जो आर्क है, ये जो ट्रेवल की, इसमें जो डिफरेंस है वो ये है, this is the key point. ये एक एक्स्ट्रा आर्क इसने कवर की रोटेशन करते हुए, ये आर्क करता जब वो मूव नहीं कर रहा था और ये आर्क की जब वो डी एक्स मूव कर गया। सो ये जो एक्स्ट्रा आर्क मूव की, वो मूव की कोई एक एक्सलरेशन हो रहा है उसका, इस डायरेक्शन में कोई चीज़ उसे एक्सलरेट कर रही है जो ये डिस्टेंस ना कवर करके उसी टाइम में उसने ज़्यादा डिस्टेंस कवर किया। तो वो जो एक्सलरेशन है, मैं इसको सिर्फ एक बहुत ही सिंपल टर्म्स में समझा रहा हूँ, ये प्रॉपर डेरिवेशन नहीं है, मैं रिपीट कर रहा हूँ, प्रॉपर डेरिवेशन मैंने ऑलरेडी डाला हुआ है, वेक्टर वगैरह लेके है, काफ़ी डिटेल्ड है, मगर ये इंट्यूटिवली समझने के लिए बोल रहा हूँ मैं। ये जो आर्क है इसका वैल्यू है d x into d theta. तो ये जो डिस्टेंस इसने ट्रेवल किया, ये ट्रेवल किया क्योंकि ये एक्सलरेट कर रहा है अब इस डायरेक्शन में, नॉर्मली ये था, एक्स्ट्रा ये है। So S is equal to half A T square, distance है d x d theta is equal to half, acceleration की वैल्यू निकालनी है d t into d t, इधर डिवाइड कर दीजिए, एक्सेलरेशन की वैल्यू आ गई we into omega. ये वेक्टर फॉर्म में नहीं लिख रहा हूँ, वेक्टर फॉर्म <coughs> वेक्टर फॉर्म में है we cross omega. ये हमारा आ गया एक्सेलरेशन। इनफैक्ट अभी यहाँ वेक्टर फॉर्म आप देखिए ही मत, उस पर बाद में आऊँगा। ये आपने एक्सेलरेट किया इस बॉडी को इस वैल्यू से, ट्वाइस we into omega से आपने एक्सेलरेट किया। एज यूजुअल फोर्स हमारा उसके अपोजिट लगेगा ना, जो मैंने अभी कंसेप्ट समझाया, जैसे सेंट्रीपीटल वाला है, सेंट्रीफ्यूगल वाला है या स्यूडो वाला है। तो इसमें जो फोर्स लग रहा है वो twice m V into omega है, ये मैग्नीट्यूड है और डायरेक्शन हमने इंट्यूटिवली ऐसे निकाला। अब ध्यान से सोचिए, अब ये ऑब्जेक्ट अगर इधर आ रहा होता, अंदर आ रहा होता, तो फोर्स किस डायरेक्शन में लगेगा? तो फोर्स रिवर्स लगेगा, तो फोर्स इस डायरेक्शन में लगेगा। ये फोर्स जो है, ये बॉडी हमारी ऐसे है और ये रॉड है और ये बॉडी है। इस रॉड ने एक्सेलरेट, ये रॉड जो है एक्सेलरेट करा रही है बॉडी को, एक्सेलरेशन ए से बॉडी चल रही है, उस एक्सेलरेशन का वैल्यू ट्वाइस we omega है। तो इस बॉडी पे जो फोर्स लगेगा, ऐसे बॉडी रॉड पे फोर्स लगाएगी और रॉड बॉडी पे सेम फोर्स लगाएगा, तो जो रिएक्शन होगा वो जो होगा coriolis Force के बराबर होगा। रॉड और बॉडी, बॉडी के बीच में जो रिएक्शन होगा, अब रिएक्शन का डायरेक्शन, बॉडी पे फोर्स ऐसे लग रहा है, बॉडी पे फोर्स ऐसे लग रहा है, तो इस पर रिएक्शन जो है आप दिखाएंगे कैसे, ये ऐसे नॉर्मल रिएक्शन इसका ऐसे होगा और बॉडी पे फोर्स ऐसे लग रहा है। सो, एक तो रिएक्शन है, एक फोर्स का डायरेक्शन है। अब इसको वेक्टर फॉर्म में हर बार तो आप ऐसे करके कैसे निकालेंगे, तो वेक्टर फॉर्म में अब इसको मैं दिखा देता हूँ वेक्टर फॉर्म में कैसे सेम वैल्यू आती है। वेक्टर फॉर्म है force is minus twice M omega cross V, जो स्टैंडर्ड फार्मूला है, मैं इसको we cross omega लिख लेता हूँ पॉजिटिव में। अब देखिए ये ऐसे रोटेट कर रही है, तो ओमेगा मेरा हुआ ऐसे, ये ऐसे, राइट हैंड थंब रूल से अगर ये ऐसे रोटेट कर रहा है तो थंब के डायरेक्शन में, तो मेरा ओमेगा वेक्टर नीचे को जा रहा है एंड वेलोसिटी मेरा इधर था, तो अब इससे निकाल लीजिए, this is V, fingers are V and palm is, direction of palm is ऐसे omega and this is the direction of force. So मेरा फोर्स का डायरेक्शन ये आ गया। बॉडी पे जो फोर्स लग रहा है वो पीछे को लगेगा और जो रिएक्शन है नेचुरली उसका उल्टा होएगा। वैसे भी देखिए बॉडी को आप ऐसे पुश कर रहे हैं ना, आपने एक्स्ट्रा पुश कर दिया, सो बॉडी पे जो फोर्स लग रहा है वो ये है। और ध्यान रखना है कि हमें बॉडी का फोर्स निकालना है कि रॉड पे रिएक्शन का डायरेक्शन निकालना है, वेक्टर वेक्टर फॉर्म में JEE advanced में दे सकते हैं। तो ये एक इंट्यूटिव थंब रूल मेथड है coriolis Force को समझने का। डिटेल डेरिवेशन है पर उसमें I won't advice, अगर आप JEE के लिए पढ़ रहे हैं तो ज़रूरत नहीं है, सिर्फ आपको फॉर्मूला ध्यान रखना है। इतनी चीज़ आपको ध्यान रखनी है वेक्टर फॉर्म में और उसको समझना है कि इंट्यूटिवली है क्या।